हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ class twelve Hindi Gujarat board का चैप्टर नंबर सिक्स घर, जिसे लिखा है भोला भाई पटेल ने। ये बहुत ज़रूरी है, आपको इसे याद रखना है क्योंकि ये लेखक का नाम है। ये जो कहानी है काफ़ी अच्छी है, आपको सुन के बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको इस कहानी का सार समझाने वाली हूँ, यानी कि समरी समझाने वाली हूँ। तो चलिए अब कहानी पढ़ते हैं। लेखक, उनके भाई, उन सभी के परिवार तथा लेखक की माँ सब शहर में ही रहते हैं। अब वह हमेशा के लिए ही शहर में आ चुके हैं। गांव में उनका एक पुश्तैनी घर है जिसे उनकी माता और स्वर्गीय पिता ने मेहनत करके बनाया था। अब वह घर गांव में बंद पड़ा है। गांव के ज़्यादातर लोग अब शहर में आ चुके हैं और उन्होंने अपना गांव का घर बेच दिया है। लेखक भी यही निश्चय करते हैं कि उन्हें अपना गांव का घर बेच देना चाहिए, लेकिन अपनी माता की अनुमति लेकर। तो ये जो हमारे लेखक है भोला भाई पटेल, उनके कुछ भाई भी हैं और उन सभी के परिवार और लेखक की माँ, ये सब अब शहर में ही रहते हैं। यानी कि आप ऐसा कह सकते हो कि लेखक का पूरा परिवार अब कहाँ रहता है, शहर में। लेकिन पहले ये लोग गांव में रहते थे और वहाँ पर इनका एक पुश्तैनी घर है। पुश्तैनी घर का मतलब पीढ़ियों से लोग वहाँ पर रहते चले आ रहे हैं। तो ऐसा इनका गांव में घर है, पुश्तैनी घर। लेकिन अब ये लोग शिफ्ट कहाँ हो चुके हैं, ये लोग गांव में शिफ्ट हो चुके हैं। उस घर को लेखक के माता और स्वर्गीय पिता, यानी कि अब उनके पिता गुजर गए हैं, इन दोनों ने बहुत मेहनत करके बनाया था। अब उस घर में कोई रहता नहीं है तो वो घर गांव में यूं ही बंद पड़ा हुआ है। अब गांव के जो ज़्यादातर लोग हैं ना, वो सब शहर में रहने लगे हैं और उन्होंने अपना गांव का घर बेच दिया है। तो लेखक भी यही सोचते हैं कि मैं माँ की परमिशन लेके वो घर बेच देता हूँ, क्योंकि अब वो किसी काम का नहीं है, कोई रहता तो है नहीं। तो देखते हैं आगे लेखक क्या निश्चय करते हैं। घर बेचने का मन बनाने के बाद उनका मन बहुत ही भारी हो जाता है। उनके मन में यह विचार आता है कि आखिर पुश्तैनी मकान क्यों बेचा जाए, क्योंकि इसे बनाते समय उनके माताजी और उनके पिताजी ने बहुत मेहनत की थी। लेखक को घर से जुड़ी पुरानी बातें याद आने लगती है। आंगन में खेलना, दूर गांव में पढ़ने जाना, भाइयों और बहनों के विवाह का मंडप, पड़ोसियों के झगड़े, दादा दादी की मृत्यु, पिता की मृत्यु, पशु बांधने की जगह आदि।
अब लेखक ने ये तो सोच लिया कि उन्हें घर बेचना है, लेकिन ये सोचने के बाद उनका मन बहुत ही ज़्यादा भारी हो जाता है। मतलब एकदम से वो टेंशन में आ जाते हैं। वो सोचते हैं कि आखिर मैं अपना घर क्यों बेचूं, क्योंकि उस घर को इनके माता और पिता दोनों ने बहुत मेहनत करके बनाया था। और तभी उनको कुछ पुरानी बातें भी याद आने लगती है, जैसे कि आंगन में खेलना, बहुत दूर गांव में पढ़ने जाना, उनके बहनों और भाइयों के विवाह का मंडप, पड़ोसियों के साथ झगड़े, उनके दादा दादी की मृत्यु, पशु के बांधने की जगह, पिता की मृत्यु और भी बहुत कुछ। तो लेखक को इतना सब कुछ याद आने लगता है, इसलिए उनका मन बहुत ही ज़्यादा भारी हो जाता है। उन्हें घर बेचने का मन नहीं करता है, लेकिन वो सोचते हैं बेचना तो पड़ेगा ही। लेखक के मन में यह विचार आता है कि वह केवल एक मकान नहीं है, वह घर है। उस घर से लोगों की भावनाएं जुड़ी हुई है। फिर वह यह सब सोचते सोचते भावुक हो जाते हैं और यह निश्चय करते हैं कि उस घर को बेचने से पहले एक बार उनके सभी परिवार को वहाँ पर जाकर रहना चाहिए। फिर बहुत ही लंबे समय बाद वह घर खुलता है और हरा भरा हो जाता है। तो लेखक को सभी पुरानी बातें याद आती है। फिर वह सोचते हैं कि वो सिर्फ एक मकान नहीं है, वो एक घर है और उस घर से उनके परिवार वालों की भावनाएं जुड़ी हुई है और वो बहुत ज़्यादा भावुक भी हो जाते हैं। वो सोचते हैं कि मैं घर बेच दूँ, इससे पहले हम सभी परिवार को वहाँ पर एक बार साथ में रहना चाहिए। और सभी लोग मान भी जाते हैं वहाँ पर जाने के लिए। तो फिर ये सब मिलकर उस घर में जाते हैं। वो घर बहुत ही ज़्यादा जर्जर हो चुका है, बहुत पुराना हो चुका है और बंद था तो बहुत प्रॉब्लम भी उसमें हो रही थी। तो इन्होंने जब वो घर खोला तो ऐसा लगा कि वो घर एकदम हरा भरा हो गया इतने सारे लोगों के आने से। पुराने घर में आने पर सबसे ज़्यादा खुश माताजी हुई थी। उनके पिता की मृत्यु के बाद वह बहुत उदास रहने लगी थी, पर अब वो बहुत ज़्यादा ही खुश थी। लेखक को सारी पुरानी बातें याद आती है और वह उन सब के बारे में सोचते हैं। उन्हें लगता है जैसे यह दीवारें उनसे पूछ रही है कि इतने दिनों बाद आए हो और अब हमेशा के लिए हमें छोड़कर जा रहे हो। तो पुराने घर में आने पर सबसे ज़्यादा खुश कौन था आपको पता है? लेखक की माताजी, यानी कि लेखक की माँ। वो बहुत खुश थी। लेखक के पिता के जब से मृत्यु हुई थी तब से उनकी माँ उदास रहती थी, लेकिन इस घर में आने के बाद वो बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी। अब लेखक को वही पुरानी बातें सब फिर से याद आने लगती है और वो वही सब सोच रहे थे।
सोचते सोचते जब वो दीवारों को देखते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे वो दीवारें उनसे कह रही हो कि इतने दिनों बाद आए हो और अब हमें हमेशा के लिए छोड़कर जा रहे हो। तो लेखक को कहीं ना कहीं बहुत बुरा लगता है। आगे देखते हैं। लेखक घर के विभिन्न स्थानों पर जाते हैं, फिर वह दलान में जाते हैं। वहाँ अपनी माँ को देखते हैं, वो रो रही है। वह उनसे कारण पूछते हैं तो वह केवल इतना कहती है, जब तक मैं जी रही हूँ तब तक यह घर मत निकालो। छोटा भाई मकान खरीदने वालों को लेकर आ जाता है, तभी वह माँ की भावना समझ जाता है और मकान खरीदने वाले को कहता है, कुछ दिन रुक जाओ, हम यह घर देंगे तो तुमको ही देंगे। सबका मन हल्का हो जाता है। तो लेखक वही सब सोच रहे थे, पुरानी बातें, दीवारों के बारे में सोच रहे थे कि ये दीवारें मुझसे क्या कहने की कोशिश कर रही है। तो ऐसे ही वो घर के हर जगह पर जाकर घूम रहे थे। तो तुरंत ही वो दलान में आ पहुँचे। वहाँ वो देखते हैं कि उनकी माँ है और वो रो रही है। तो उन्हें बहुत आश्चर्य हुआ कि ये तो इतनी खुश थी, तो ये रो क्यों रही है। तो वो उनसे कारण पूछते हैं। तो उनकी माँ ये जवाब देती है कि जब तक मैं जी रही हूँ इस घर को मत निकालो, यानी कि इस घर को मत बेचो। उसी समय छोटा भाई आ जाता है और उसके साथ वो लोग होते हैं जिन्हें घर खरीदना होता है। तो उन लोगों को लेकर ये छोटा भाई आ जाता है, लेकिन वो भी अपनी माँ को देखता है, उनके आँखों में देखता है और भावना माँ की वो समझ जाता है। वो समझ जाता है कि अभी इस घर को बेचना ठीक नहीं होगा, इसलिए मकान खरीदने वाले को वो कहता है, कुछ दिन रुक जाओ, हम यह घर देंगे तो तुम ही को देंगे, किसी और को हम देने वाले नहीं हैं। तो फाइनली ये बात आती है कि घर नहीं बेचा जाएगा और इस बात को सुन के सभी का मन बहुत ही ज़्यादा हल्का हो जाता है। तो इस कहानी से हमें ये समझ में आया कि घर सिर्फ एक ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर हम रहते हैं, बल्कि उस घर से हमारी बहुत सारी भावनाएँ भी जुड़ी होती है। Thank you so much for watching this video till end. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक दबाना ना भूलें, क्योंकि इससे हमारा मनोबल बढ़ता है। ये जो आपको गोल गोल दिख रहा है ना, यहाँ पर जाइए और हमारे चैनल को विजिट कीजिए और ये दो वीडियोस देखना ना भूलें। बाय बाय, टाटा एंड आवजू।